हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल VINAY STUDY CAN में स्वागत है। दोस्तों आइए आज वीडियो में देखते हैं छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य संबंधी आंकड़े। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए और दोस्तों लाइक करना ना भूलें और वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट कीजिए, चाहे कमेंट वीडियो के बारे में हो या आपको जिस टॉपिक में वीडियो चाहिए उस टॉपिक के बारे में आप लिख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य संबंधी आंकड़े के बारे में देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य वन संसाधन की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है। छत्तीसगढ़ में पचपन हजार छः सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर चौवालीस दशमलव दो एक प्रतिशत वन है। भारत में छत्तीसगढ़ का स्थान तीसरा है। यह उस उष्णकटिबंधीय शुष्क पर, पर्णपाती वन पाए जाते हैं। राज्य में कुल तीन राष्ट्रीय उद्यान तथा ग्यारह अभ्यारण्य हैं। राज्य में कुल चार टाइगर रिजर्व भी है। सन 2017 में भोरमदेव को देश का इक्यावनवां तथा राज्य का पांचवा टाइगर रिजर्व बनाए जाने का प्रस्ताव दिया गया था, परंतु अप्रैल 2018 में सरकार अपने फैसले से पीछे हट गई। राज्य में सर्वाधिक वन नारायणपुर जिले तथा न्यूनतम वन बेमेतरा व दुर्ग में है। तो दोस्तों एग्जाम के इम्पोर्टेंट से ये क्वेश्चन आ, आता है। राज्य में सर्वाधिक वन नारायणपुर जिले में और न्यूनतम वन बेमेतरा और दुर्ग जिले में है। राज्य में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन सर्वाधिक है। ये कुल वनों का इक्यावन दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। वनों में आरक्षित तिरालीस दशमलव एक तीन प्रतिशत, संरक्षित चालीस दशमलव दो दो प्रतिशत तथा अवर्गीकृत सोलह दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। यहाँ साल वृक्ष सर्वाधिक पाए जाते हैं। यह छत्तीसगढ़ का राज राजकीय वृक्ष है। दोस्तों आरक्षित वन का संदर्भ यहाँ पर है, जिसका देख रेख किया जाता है और सरकार द्वारा इसको संरक्षित किया जाता है। संरक्षित वन उसी के अंतर्गत आता है, इसका देखभाल किया जाता है और उगाया जाता है। अवर्गीकृत वर्ग जिसमें आ, सरकार द्वारा संरक्षण नहीं किया जाता, वहाँ चरवाहे और अन्य लोग इसका उपयोग कर सकते हैं। वही बात करते हैं गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। ये राष्ट्रीय उद्यान है, यह राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। तो एग्जाम के दृष्टिकोण से दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है। राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी। इसका पुराना नाम संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान था, परंतु राज्य गठन के बाद इसका नाम गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया। इसे 2014 में टाइगर रिजर्व बना दिया गया। यह कोरिया तथा सूरजपुर जिले में अव्यवस्थित है। यहाँ नीलगाय, बाघ, तेंदुआ आदि पाए जाते हैं। तो ये भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, नीलगाय, बाघ और तेंदुआ।
उसके बाद बात करते हैं इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। इस राष्ट्रीय उद्यान में इंद्रावती नदी बहती है, जिस वजह से इसका नाम पड़ा। इसकी स्थापना 1978 में हुई थी। यह बीजापुर जिले में स्थित है। यह राज्य का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। इसका क्षेत्रफल बारह सौ अंठावन वर्ग किलोमीटर है। इसे उन्नीस सौ तिरासी में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। राज्य सरकार द्वारा 2009 में टाइगर रिजर्व लागू किया गया। इसके बाद इसका क्षेत्रफल सत्ताईस सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। इसके बाद बात करें कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। यह राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों, यह राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। यह 200 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। कांगेर नदी की वजह से इसे उद्यान का नाम पड़ा। यहाँ पहाड़ी मैना को संरक्षित किया गया है। कांगे कांगेर नदी में भैंसा दराह नामक एक स्थान पर मगरमच्छ प्रकृति निवास है। बात अभ्यारण्य दोस्तों, प्रदेश में कुल 11 अभ्यारण्य हैं, जिसमें तामोर पिंग, पिंगला सूरजपुर 1978 में इसका निर्माण किया गया था। 608 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सीता नदी धमतरी 1974 में पाँच सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अचानकमार मुंगेली में है। इसकी स्थापना 1975 में। इसकी जो लंबाई है पाँच सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। सेमरसोत बलरामपुर 1978 430 वर्ग किलोमीटर है। गोमरदा गोमाड रायगढ़ 1975 दो सौ अठहत्तर किलो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। पामेड़ बीजापुर उन्नीस सौ तिरासी में स्थापना की गई थी, दो सौ बैसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बारनयापारा बलौदा बाजार उन्नीस सौ छिहत्तर दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। उदंती गरियाबंद उन्नीस सौ तिरासी दो सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। भोरमदेव कवर्धा 2001 में इसकी स्थापना की गई थी, उन एक सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। भैरमगढ़ बीजापुर उन्नीस सौ तिरासी एक सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बादलखोल जशपुर उन्नीस सौ पचहत्तर एक सौ पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो इस प्रकार दोस्तों बादलखोल जशपुर एक सौ पाँच वर्ग किलोमीटर सबसे छोटा अभ्यारण्य है और तामोर पिंगला जो सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। उदंती सीतापुर तामोर पिंगला गुरु घासीदास के साथ 2009 से टाइगर रिजर्व बना दिया गया है। इस वजह से वर्तमान अभ्यारण्य की संख्या अब आठ हो गई है। तो ये भी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है दोस्तों। उदंती सीता नदी तामोर पिंगला गुरु घासीदास के साथ 2009 में टाइगर रिजर्व बना दिया गया है। इस वजह से वर्तमान अभ्यारण्य की संख्या अब आठ हो गई है। टाइगर रिजर्व वर्तमान में प्रदेश में चार टाइगर रिजर्व है। 2009 में तीन टाइगर रिजर्व को मान्यता मिली। इंद्रावती यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ था। उदंती सीतापुर, यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर 2006 में हुआ। अचानक मार, यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर 2006 में शुरू हुआ। गुरु घासीदास राज्य का नवीनतम और चौथा टाइगर रिजर्व है। इसे तामोर पिंगला को भी मिलाकर 2014 में बनाया गया। बायोस्फीयर की बात करें तो राज्य में सिर्फ एक बायोस्फीयर है, अचानक मार। इसकी स्थापना 2005 में की गई थी। यह देश का चौदहवां बायोस्फीयर है। इससे पहले उन्नीस सौ पचासी में कांगेर घाटी को बायोस्फीयर बनाने की घोषणा की गई थी, लेकिन स्थापित न हो सका। वही बात करें राष्ट्रीय उद्यान इंद्रावती कांगेर घाटी एवं गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है गुरु घासीदास, सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कांगेर घाटी। अभ्यारण्य की बात करें तो सबसे बड़ा अभ्यारण्य तामोर पिंगला, सबसे छोटा अभ्यारण्य बादलखोल, सबसे पुराना अभ्यारण्य सीता नदी, सबसे नया अभ्यारण्य भोरमदेव। टाइगर रिजर्व तीन टाइगर रिजर्व है, इंद्रावती, अचानक मार एवं उदंती सीता नदी। जयमंडल क्षेत्र में एक अचानक मार अमरकंटक। क्रोकोडाइल पार्क कोटन मीरसोनार, हाथी रिजर्व बादलखोल, तामोर पिंगला एवं सेमरसोत अभ्यारण्य क्षेत्र में को मिलाकर। गेम सेक्चुअरी इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान के कुटूर क्षेत्र में स्थित प्रदेश का एकमात्र सर्प ज्ञान केंद्र तपकरा, मगरमच्छों का प्राकृतिक शरण स्थल भैंसा दरहा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। दोस्तों कमेंट करना ना भूलें, साथ ही साथ लाइक शेयर भी करें। Thank you दोस्तों। और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।